हेलो, हलो, हाँ भाईया, MCD से बोल रहे हो, क्या, ये मेरे घर के सामने एक मरी होई गाय पढ़ी है, क्या प्लीज उसे उठवाने के लिए किसी को भेज सकते हैं, गाय ही है न वो, है, मैंने का कोई कुट्टा, बिल्ली, भैंस तो नहीं है, गाय ही है न वो, हाँ भाईया, वो दो सींग दिख रहे हैं, मुझे उसके वहाँ पर और एक थन दिखने लग रहा है, गाय ही है, अच्छा तो हमें ये बताईए, उसका काउधार नंबर क्या है, काउधार, क्या, ये क्या चीज हो, काउधार नहीं जानते क्या, जैसे आदिमियों के लिए अधार काड होता है वैसे ही गाय के लिए काउधार होता है, सारी इंफोर्मेशन इसमें सेव हो जाती है, गाय के कान के नीचे चेक करिए, वहाँ पर आपको उसका काउधार नंबर मिल जाएगा, जरा चेक करके हमें बताईए क्या है नंबर, एक मिनिट में देख के आता हूं जरा, नहीं भई किया जा सकता है कि नहीं इस पर कोई उठाने आएगा क्या, सुनिये, आपको एक नो अबजेक्शन सर्टिफिकेट बनवा के लाना पड़ेगा अपने लोकल गवरक्षक लीडर से, उसके बाद उसे अटेस्ट कराईए अपने लोकल पंचायत लीडर से, और वो जाके हमें जमा करा दीजिए, ये सब मुझे क्यों चाहिए, मैंने थोड़ी मारा है उस गाय को, बस लाश हटानी है महां से मुझे, आपको नहीं भाई, हमें चाहिए, कल को हमने कोई गाय उठाई जिस पर कावधार नंबर नहीं है, तो गवरक्षक वाले आके हमें पीटना शुरू क हमें अपनी जान बड़ी प्यार ही है, इसलिए ये करना बहुत जबूरी है, अच्छा फिर मैं किसी गवरक्षक दल की लीडर को नहीं जानता तो क्या करूं फिर मैं, आप डाइल करें, वन एट जिरो जिरो ठीक है, ये है गवरक्षक हेलप लाइन, 24-7 एबेलेबल है, और उठाने आ जाएगा न, कोई हलप लाइन डायल करके, बिलकुल उठा लेंगे, बस एक डेथ सर्टिफिकेट और बनवा ली जिए, डेथ सर्टिफिकेट गाय का, और कौन बनाएगा फर ये डेथ सर्टिफिकेट, एक लाइसेंस्ट गवनेकॉलोजिस्ट, ये इतने सारे नई medical school भी खुल रहे हैं इसमें हम तो कहेंगे अपने बच्चे को भरती करा लीजिए यहां पर बहुत पैसा है यहां पर आज के टाइम पर अच्छा तो पहले एक no objection certificate बनाऊंगा फिर एक death certificate बनाऊंगा मैं ठीक है उसके बाद तुम गाए को उठाने आ जाओगे ना बिल्कुल बस फिर एक release form बनवा लीजिए अपने district animal welfare unit से और फिर हो जाएगा आपका पर मरी हुई गाए और किसकी property हो सकती है मरी हुई हो तो तब ही तो जिन्दा होती ही तो क्या हमें call कर रहे होते हैं यह तो पागल बंती है बिल्कुल अब यह कितना टाइम लगेगा रिलीस form sign करने में डिपेंड करता है कई बारी अगर आप लखी है 14 दिन में ही काम हो जाएगा कुछ एड छपने के 14 दिन काफी होते हैं लेकिन कुछ officers कहते हैं एक दो महीने तक छापो 14 दिन की एड missing person एड का नाम सुने हो एक गाय की फोटू उतारना उसकी कोई identification मार्क होगा बॉड़ी पे उसकी भी फोटू उतारना और एड छपवा देना एक English अख़बार में और एक Hindi अख़बार में और 14 दिन तक यह चलते रहना कम से कम ठीक है भाई तुम अपना माख लगा हो ठीक है 14 दिन तक मैं यह काम करूँगा तो इतने में उसकी जो लाश पड़ी हो यह सड़के बदबू मारना शुरू करते ली फिर क्या फायदा होगा इन सब चीजों का भाया rules and regulations है हमारी भी मजबूरी है हम क्या कर सके यह ना यह तुम अपनी बखवास अपन गव रक्षा के अथोरिटीज गव सेवा के अथोरिटीज इसे सुन रहे हैं तो मैं आपको बोलूँगा आप अपना फॉर्म लीजिए और अपनी फीस जमा कराईए और इससे छुटकारा पाईए फीस अब फीस किस चीज की भाई वो अपना यह काम काज में फीस तो लगी आपक्स वेलकम तो नू इंडिया